तो यह स्टोरी है मेरे फर्स सक्सेस्फुल ब्लॉग की, इसी सेम ब्लॉग से मैं हर महीने साथ आठ हजार डॉलर की अर्निंग करता हूँ, यही वो ब्लॉग है जिस पर मुझे मिलियन्स में ट्राफिक आता है, और इसी सेम ब्लॉग की मदद से आज के टाइम पर मैंने करी इन ही पैसों से, अगर आप एक बिगिनर हो तो यह स्टोरी आपके लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट रहीगी, जिन फेजसे आज आप गुजर रहे हो, उन्ही सेम फेजसे किसी टाइम पर मैं भी गुजरा था, तो आप उसे बहुत ज्यादा रिलेट कर पाओग तो यार उसके लिए वीडियो को लास तक जरूर देखते रहे हैं, यह बात है 2015 की, जब मेरे कॉलेज का सेकेंड समेस्टर चल रहा था, उस टाइम पे मेरे दिमाग में यही था कि मैं कुछ अपने कॉलेज में करूं, ताकि मैं अपनी एक साइड इंकम कर सकूं, मेरे पाप रहे छोले बटूरे खाने का, वो सब कुछ कर लिया, आपके साथ भी ऐसा होता होगा, कि आपको भी दिखता है कि कॉलेज के टाइम पे कुछ लोग ज़्यादा पैसा खरच रहे हैं, आपके पास कम पैसे हैं, या फिर आप मिडल क्लास से हो, तो आप शायद उतना पैसा न अब यहाँ पर inspiration तो मैंने ली, लेकिन मैंने उसके साथ साथ उसका idea भी copy कर लिया, जो बहुत सारे bloggers करते हैं, beginners देखते हैं कि किसी बंदे का successful blog news website है, तो वो भी news website start कर देते हैं, किसी ने शायरी website पर अच्छी success पारक की है, तो बंदे उसको देखके शायरी website पर ही लग ज करता था, वैसी ही similar posts मैं भी create करता था, इस blog को बनाने के बाद मैंने total 32 articles बनाए, खुद लिखे, खुदी उनकी images भी बनाई, और ये सारा काम करने हैं, मैंने सिर्फ 4 दिन लगाए, चार दिन में मैंने सारे का सारे articles अपनी website के उपर post कर दिया, और post करने के बाद मैंने google adsense क बनाए थे, जिन में मैंने बहुत ज़दा actively blogging नहीं करी, लेकिन उनसे मुझे बहुत कुछ सीखने को भी मिला, उनके बारे मैं story इस वीडियो में नहीं cover करूँगा, ये मेरा एक first proper blog था, और इस पर मुझे google adsense का approval भी मिल गया, adsense approval इतनी जल्दी beginners को नहीं मिलता, लेकिन मै मैंने अपने past experiences सी सीखा था, मैंने सारा का सारा original content रखा, तो मुझे approval मिल गया, approval मिलने के बाद मेरा सारा का सारा focus google adsense की screen के उपर ही रह गया, मैंने कोई article पोस्ट नहीं करा, मैंने कोई site को update नहीं करा, मैं रोज google adsense का जो dashboard है उसे खोल के अपनी earning को check करता था, refresh करते जाना और वहाँ पे dollar बढ़ते हुए देखना, पहले दिन में मैंने 0.10 dollar earn किये, 10 cents की earning को देखके मुझे बहुत जादा खुशी नहीं हुई, बट फिर भी मुझे लगा, कैर मैंने एक step तो आगे बढ़ा ही है, second day पे मुझे 2 clicks Canada से आगे और मेरी जो earning थी वो 4.5 dollar के आसपास हो ग dollar का rate चलता था, इसी के आसपास था, और मैंने उससे multiply कर और फिर मैं देखा कि यार इतना ज़्यादा पैसा मैंने सिर्फ एक दिन में कमा दिया है, और उसके बाद मैं और ज़्यादा लग गया अपने adsense account को देखने में, मैंने और आने वाले दिनों में देखा कि adsense में देख रहा था, click मैंने नहीं किया, लेकि Google को लगा कि ये चीज़ spam है, तो Google ने मेरे account को ban कर दिया, ban होने के बाद मैं इतना ज़्यादा demotivate होगा कि मेरा मन ही नहीं हुआ, दूसरा blog बनाने का, ये मेरा first adsense approval था, जो मुझे मिला, जिससे मैंने earning करी, और वो आने वाले कु कोई बंदा 10,000 रुपे कमा रहा है, तो मुझे 1,000 रुपे कमाने, 500 रुपे कमाने, मेरे को कोई करोड़ बती बनने की कोई भी idea नहीं था, मेरे को simple हलका सा अपना खर्चा है, वो निकालना था, और वही सेम चीज मेरी motivation भी थी, इसी direction में मैंने फिर और blogs को create किया, सेम को देख लेते हैं यार कि वो बढ़िया कर रहा है, तो मैं भी कर लूँगा, लेकिन क्या होता है, कि वो बंदा उस चीज के अंदर interested होता है, शायद उसलिए उसने ये चीज स्टार्ट करी हो, शायद मैं उस चीज के लिए ना बनाऊं, और यही सेम चीज हुई, कि मैंने 5- किये, website में domain खरीदता था, hosting मेरे पास पड़ी रहती थी, और उसके साथ मैं अपनी website थी, वो बनाता जाता था, लेकिन मुझे कहीं भी success नहीं मिली, इसके बाद मैंने थोड़ी बहुत research करी, मुझे SEO का पता चला, keywords का पता चला, और मैंने फिर उसके हिसाब से एक topic को decide करा, ये topic मेरे interest के related था, क्योंकि यहाँ पर मैंने coding पकड़ा, और मैंने inspirational stories पकड़ा, आगे चलके मैंने inspirational stories हटा दिया, और फिर मैंने coding पर जाधा काम करना start करा, मैं क्या करता था, जो भी trending topics रहते थे, उनके related अपने site के उपर articles डालता था, और वो majorly रहते थे, किसी भी inspirational बंदा है, APJ Abdul Kalam, Virat Kohli की मेरी post बहुत साथ चली थी उस time पर, तो मैं इस type का content डालता था, ये भी idea मैंने किसी और से copy किया था, लेकिन इसी के साथ साथ मैंने coding का section भी बीच में add का दे, coding में मुझे बहुत ज़्यादा इंटरस्ट था, इसलिए मैंने उसे add करा, कि यहाँ पर मैं time inspirational post रहती थी, वो कभी मैंने लिख दी, कभी मेरे ब्रदर ने लिख दी, हम week में एक आदी post लिखके डाल देते थे, किसी भी inspirational बंदे के बारे में, तो इससे क्या हुआ, हमें inspirational वाली site से कुछ traffic आने लग गया, कुछ मारी post rank कर गी, 7-8 नंबर पे randomly कहीं rank कर गी, और उससे में site grow करती ही, मैं अपनी site के उपर topics को add करता गया, जहाँ जहाँ से मुझे traffic का source लग रहा था, कि यहाँ से traffic आ सकता है, इस keyword से traffic आ सकता है, इस niche से traffic आ सकता है, वो सब कुछ मैं अपनी site के उपर डालता गया, मेरी site के पर कोई भी मेरा idea नहीं था, कि यार मुझे इस से बहुत दीरे traffic आता गया, traffic आता गया, मैंने इसको monetize बिल्कुल भी नहीं किया, जैस जैसे मेरी site के उपर traffic बढ़ता गया, मैं और जाधा काम करने लग गया, यह जो काम का मैंने आपको बताया है, कि मेरी site उपर traffic आन लग गया, इसमें बहुत जाधा time लगा, यह ऐसा नहीं है, कि 2 वीडियो को like कर दो, जैसे इस वीडियो पर 2000 likes हो जाएंगे, तो मैं आपके लिए वो जो next part है इस वीडियो का वो लियाओंगा, आप अपना interest शो करो like करके, और मैं आपके साथ अपनी जो journey है, कैसे यार मैंने रात भर जाग जाग के अपने blog को build करा, जिसकी वज़ा से के अंदर जाना चाहता हो, जिस भी type का article लिखता हूँ, वहाँ पर मेरी post बहुत जल्दी rank कर जाती है, और मेरे को जितना भी traffic आना हो तो वो आ जाता है, फिर वो post वहाँ से हट जाए, रहे, ना रहे, मुझे जाधा फरक नहीं पड़ता, मैं continuously site को पर post डाल के जाधा जाध traffic ले के आता हूँ और उससे earning कर लेता हूँ, यही मेरा fund है, और यही same चीज आपका भी रहना चाहिए, आपको जाधा focus रहना चाहिए, कि आपको traffic ले के आना है, और earning करनी है, अगर आप इसके ओपर चलोगे, definitely आपको भी earning हो जाएगी, तो यही थी मेरी journey first successful blog की, अगर मैं आपको इसे compile करके कुछ points में बता हूँ, तो यहार, जो मेरी success थी, वो भी मेरे learning थी, जो मेरे failures थी, वो भी मेरे learning रहे, इसके साथा, जो मेरी mistakes थी, वो भी मेरे learning रहे और इसके साथा, जो जो मैंने सीखा, learn किया, उसे मैंने implement करा, और वही reason है, कि मैं सीखते, सीखते grow आपने भी start किया है blog, यहां आपको भी success नहीं मिल रही है, आपको adsense approval नहीं मिल रहा है, यहां फिर आपका adsense disabled हो गया है, यहां फिर आपको traffic नहीं आ रहा है, आप अभी इस journey में किसी end पर हो, तो definitely यहर मुझे comment section में बता देना, और एक चीज़ मैं आपको बता दूँ कि आ पाऊगे, यह था आपको वीडियो अच्छा लगोगा, अच्छा लगोता है, इस वीडियो को लाइक कर देना, और अगर आप इस वीडियो पे 2000 likes कर दोगे, तो मैं आपके साथ वो story share कर दोगा, कैसे मैंने 7-8 महीने, दिन रात एक करके काम किया, और उसकी वज़ा से आज क तो लाइक कर देना, और यह target को complete कर देना, इसी के साथ अगर आप मेरे earning proofs देखना चाहते हो, तो वो मैं सबसे पहले Instagram पर share कर देता हूँ, उसके लिए आप मुझे Instagram पर follow कर ले, links will be in the description, that's all for this video, I'll meet on the next one, till then, bye-bye.